हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस चैनल पे। आप सभी लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी सामने आई है। छत्तीसगढ़ ग्रामीण डाक सेवा द्वारा ग्यारह पोस्ट आपके लिए निकाले गए हैं और इस पोस्ट की योग्यता सिर्फ और सिर्फ दसवीं पास है। इसकी क्वालिफिकेशन क्या है? सिर्फ सिर्फ दसवीं पास। तो आप जितने भी दसवीं पास हैं इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आगे इस पोस्ट की लास्ट डेट कब है, फीस कितनी है और इस सभी पोस्ट की कैटेगरी वाइज पोस्ट कितनी है, इन सभी को जानने के लिए मेरे वीडियो को अंत तक जरूर देखें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखते हैं हम सबसे पहले इसके ऑफिशियल notification पे आ जाएंगे। यह अब इसका ऑफिशियल notification है छत्तीसगढ़ ग्रामीण डाक सेवा का। इसमें कौन कौन से पोस्ट निकले हैं, इसमें से ग्रामीण डाक सेवा के कितने पोस्ट निकले हैं, जैसे कि बीपीएम, पोस्ट ब्रांच मैनेजर, इन सभी के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं टोटल पोस्ट कितने हैं। तो टोटल पोस्ट है ग्यारह सौ सैंतीस पोस्ट। इसमें आपकी कम्युनिटी वाइज देख लेते हैं, E W S economically weaker section के लिए एक सौ चौबीस पोस्ट, ओ बी सी वालों के लिए उनतीस पोस्ट और एस सी वालों के लिए एक सौ उनचास पोस्ट और एस टी वालों के लिए थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स और लास्ट जनरल वालों के लिए फोर हंड्रेड सिक्सटी फोर। इन सभी पोस्ट को टोटल करेंगे तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह सौ सैंतीस पोस्ट आपके लिए निकाले गए हैं। कौन कौन से पोस्ट हैं ये देख लेते हैं। तो ये है आपके बीएम ब्रांच पोस्ट मास्टर, इसका आपका सैलरी देख लेते हैं, बारह हज़ार इसकी सैलरी है और लगभग इसमें आपको चार से पाँच घंटे का ही वर्क टाइमिंग रहता है। और सेकंड है आपके ए बी पी एम, ओके, डाक सेवा, इसमें है दस हज़ार सैलरी। इन सभी को देख लेते हैं और आगे देखते हैं क्या क्या notification में दिया है। तो सबसे पहले देख लेंगे रजिस्ट्रेशन में स्टार्ट स्टार्टिंग डेट कब है। स्टार्ट डेट है इसका आठ तीन दो हज़ार इक्कीस, आठ तारीख मार्च में इसका क्या है, स्टार्ट डेट है। और लास्ट डेट कब है, तो लास्ट डेट को याद रखेंगे सात अप्रैल को, सात अप्रैल को इसका लास्ट डेट है। ये दोनों डेट इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं इसके एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। तो सबसे पहले एज क्या रहेगी, आयु क्या होनी चाहिए इस डाक सेवा के लिए। तो इसमें मिनिमम आयु अट्ठारह वर्ष और अधिकतम आयु चालीस वर्ष है। और कुछ कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन या छूट दिए गए हैं पाँच साल तीन साल। तो इसको आप सिर्फ देखेंगे अट्ठारह और चालीस के बीच में। नेक्स्ट देख लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, आपकी योग्यता क्या क्या मांगा है इसमें। तो इसमें सबसे पहले हम देख लेंगे सिर्फ और सिर्फ आपकी दसवीं पास होना चाहिए, आपका मेन क्वालिफिकेशन है। ओके, दसवीं पास आप किसी भी स्टेट बोर्ड सेंट्रल बोर्ड से हो सकता है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वालिफिकेशन है compulsory knowledge of local language. Chhattisgarh का लोकल लैंग्वेज इसमें क्या दिया गया है, तो इसमें दिया गया है हिंदी, आपका लोकल लैंग्वेज दिया गया है, तो आपको हिंदी आनी चाहिए। नेक्स्ट आ जाते हैं बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग, ये भी आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये कितने दिन का है, ये सिर्फ साठ दिन का मिनिमम बोला गया है। बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग के आप कंप्यूटर के किसी भी कोर्स का साठ दिन का कोर्स करके इस डॉक्यूमेंट को इसमें क्या करना है, फिलअप करना है, इसको अप्लाई करना है इस डॉक्यूमेंट को साठ दिन के। या आपके पास D C A B C A है या आप कंप्यूटर में कोई कोर्स किए हैं तो उसे भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मिनिमम है आपके लिए सिक्सटी डेज़ का, ओके, कंप्यूटर कोर्स। देखिए ये सिर्फ सिर्फ कंपलसरी है, इसमें आपके नंबर नहीं मिलेंगे, नंबर आपके सिर्फ दसवीं के अंक से ही प्राप्त होंगे और उसी से सिलेक्शन का प्रोसेस होगा। और नेक्स्ट है नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, आपको साइकिल चलानी आनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, ये तो हो गया। नेक्स्ट आ जाते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया। तो सिलेक्शन क्राइटेरिया मैं आपको बता देता हूँ, दसवीं में जो आपके अंक रहेंगे उसी अंक के अनुसार आपका सिलेक्शन होगा, जैसे कि आपके परसेंट हिसाब से। आप में इसमें आप कंप्यूटर का डॉक्यूमेंट अटैच किए रहेंगे, वह सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है, उसका सिलेक्शन से कोई मतलब नहीं रहेगा। सिलेक्शन सिर्फ आपके दसवीं के नंबर से ही होंगे, दसवीं के मार्कशीट में जो आपका नंबर है। ओके, अब देख लेते हैं छत्तीसगढ़ में कहाँ कहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो बस्तर देख लेते हैं, आप जहाँ मन आपका जिस डिस्ट्रिक्ट में मन करे वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। और सिर्फ पाँच पोस्ट, पाँच जगहों से ही आप अप्लाई कर सकते हैं, नंबर आप अप्लाई सिर्फ पाँच बार कर सकते हैं। तो आप देख लेंगे अपना जहाँ आपको अच्छा लगे, बस्तर, बिलासपुर, दुर्ग। और देख लेते हैं फीस क्या क्या लगेगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं जनरल, ओबीसी और डब्ल्यू ई डब्ल्यू एस वालों के लिए हंड्रेड रुपीज़ फीस किया गया है और एस सी एस टी वालों के लिए फीस माफ़ है। एस टी एस सी और गर्ल्स के लिए फीस क्या है, माफ़ है। तो ये भी देख लेंगे, फीमेल एस सी एस टी वालों के लिए छूट है इसमें। सो गाइस, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.